Hello friends, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोग को बहुत पसंद आएगी। पसंद आएगी तो फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। इसे वीडियो में बने रहिए। छोटे मोटे tips देखने के बाद बहुत ही हेल्प हो जाती है, बहुत मदद हो जाती है। तो देर ना करके चलिए वीडियो में आगे बढ़ते देख लेते हैं पहला वाला tips. पहला वाला tips मेरा यहाँ पे दही को लेकर है दोस्तों। दही में अक्सर इस तरह की प्लास्टिक के डिब्बे में बिठाती हूँ जो दही का कंटेनर होता है, और इसके अंदर एक स्पून डालती हूँ। स्पून डालने की खासियत ये है कि जब भी मैं प्लास्टिक के कंटेनर में दही बिठाती हूँ, स्पून डालने से ये मेटालिक रिएक्शन होकर दही जल्दी ही बैठ जाती है। पहला वाला ये tips है। तो दूसरे वाला tips दही पे, जब भी हम दही बिठाते हैं तो दही को 2-3 दिन बाद ना दही हमारी खट्टी हो जाती है। जब भी हम बिठाते हैं सोचते हैं 4-5 दिन ये दही निकल जाए, नहीं तो दही खट्टी हो जाती है और बड़ी परेशानी होती है। फ्रिज में रखो, बाहर रखो, कहीं पे रखो, दही हमारी खट्टी हो जाती है। तो इसका छोटा सा tips ये है कि घर पे सूखा वाला नारियल होती है, सूखा वाला नारियल छोटा सा टुकड़ा लेके हम दही के अंदर इस तरह से रख देंगे और चम्मच की मदद से उसको नीचे लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि दही हमारी खट्टी नहीं होगी और एक बार दही जब हम बिठाएंगे तो 3-4 दिन 5 दिन तो कम से कम दही चली जाएगी। और दही बहुत ही महंगा आता है, दही सबके घर में खाना बहुत ही लोग पसंद करते हैं। तो चलिए ये दही वाला tips बहुत ही हेल्पफुल है हर किचन में। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला मेरा चूड़ी को लेकर है। जो बैंगल्स होते हैं, चूड़ी होती है, हम तरह तरह की साइज की चूड़ी लेकर आते हैं। कभी कभी हमें छोटी चूड़ी पहनना होता है और क्या करते हैं, कभी कभी साइज की चूड़ी लेकर आते हैं, फिर भी हमें फिट नहीं होती है, हाथ में घुसती नहीं है। रीजन बहुत है। हम जो औरत लोग काम करते हैं, लेडीज काम करते हैं, काम करते करते अक्सर उनके हाथ बहुत सख्त बन जाती है और चूड़ी अंदर घुसती नहीं है। हाथ तो पतला होता है लेकिन हाथ का जो हमारी जो मुट्ठी है, पाम है, वो बहुत ही सख्त बन जाता है। उसकी हड्डी, उस जगह की हड्डी बहुत ही सख्त बन जाती है, जो चूड़ी अंदर घुसती नहीं है। पहले जमाने में तो चूड़ी वाले पहना देते थे अपनी तरीके से, इस जगह से चूड़ी नीचे खिसकती नहीं है। तो छोटा सा जुगाड़ू ये है कि घर पे जो पॉलीथीन वगैरह होती है उसको पहन के हम पहना सकते हैं, चूड़ी हम पहन सकते हैं और जितनी भी छोटी चूड़ी हो वो नीचे चली जाएगी और हमें आगे से दिक्कत नहीं होती है और आगे अटकता नहीं। और चूड़ी वाले तो आजकल पहनाते भी नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला हैक्स मेरा गैस को लेकर है दोस्तों। हर किचन में गैस इस्तेमाल होती है, तो ये है गैस की चूल्हा है और देखिए ये जगह पे गैस में हम खाना बनाते हैं। तो ये है गैस की पाइप है, इस जगह से जो गैस हमारी चूल्हे में आती है। और ये है गैस की नॉब जो है हमारी स्विच। हम पाइप में गैस आती है, स्विच हम लगाते हैं, फिर जाके बर्नर में आग जलती है, यानी कि फ्लेम आती है। तो देखिए गैस जब भी हम इस्तेमाल करते हैं छोटे छोटे चीज़ों की ध्यान रखनी चाहिए, जिससे कि बहुत ही ज़रूरी होता है ये ध्यान रखना। ध्यान क्या है जो देखिए मैं बताती हूँ। तो देखिए गैस जब भी हम बिठाते हैं, गैस लगाते हैं, जैसे कि हमें अंदर टंकी से हम पहले ऑन करते हैं, फिर चूल्हा ऑन करते हैं, तो क्या होता है इस तरह से देखिए चूल्हे में इस तरह से पाइप लगती है। ये पाइप आती है कॉटन वाले पाइप, जो हमें कंपनी से लगती है। जो जिस तरह की गैस कंपनी हम इस्तेमाल करते हैं उसी कंपनी वाले कॉटन वाले पाइप देते हैं। और इसके अंदर जो हमारी आयरन छोटे छोटे लोहे की आयरन रॉड होती है। तो अक्सर क्या होता है ना, ये पाइप इसमें लग के रहती है और हम आजकल तो प्लास्टिक पाइप लगाते नहीं क्योंकि कंपनी वाले रिकमेंड करते हैं इस तरह की कॉटन वाले पाइप। अक्सर इसकी खासियत तो बहुत है, लेकिन इसकी एक डिमेरिट्स भी है। जब भी हम लगाते हैं ये कॉटन वाले पाइप, एक साल में पाइप जल्दी ही खराब होती है। तो इस जगह पे हम चूल्हे के साथ ये पाइप को कनेक्ट करते हैं और इस तरह से लोहे की जो रिंग है उसी तरह से वो टाइट करते हैं। तो कभी-कभी हमारी ध्यान नहीं रहती है, देखो इस जगह पे यहाँ पे लीकेज होती है, यहाँ पे कट हो जाती है, फट जाती है ये पाइप। बहुत ही दिनों अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही खतरा होती है। 1-1.5 साल में पाइप फटती है। आपने देखा होगा अपने किचन में भी फटता है। तो इस तरह से छोटे छोटे छेद बन जाती है, पाइप फट जाती है, जो हम ध्यान नहीं देते। टंकी से बंद करते हैं, यहाँ पे स्विच बंद करते हैं, लेकिन इस जगह को ध्यान नहीं देते हैं दोस्तों। इसी जगह से गैस एक तो लीकेज होती है, दूसरी खतरा बहुत होती है। देखिए इस जगह से अगर लीकेज होती है तो पास ही उसकी बर्नल है, पास ही आग लगती है। तो इस जगह की ध्यान बहुत ही ज़रूर रखनी चाहिए। अगर आपने देखा होगा कि अगर पाइप यहाँ से लीकेज हो रही है तो इस जगह को पहले स्मेल कीजिए। अगर स्मेल में गैस की बदबू आ रही है तो घर पे सेलो टेप होती है, तुरंत जाके इस टेस्ट घर पे हमेशा हमारे बच्चों के लिए सेलो टेप हम रखते हैं हर काम में, तो सेलो टेप लेके हम इसको पहले रैप कर देंगे। ये है तुरंत वाला काम, जैसे कि जुगाड़ू वाला काम तुरंत कर लेंगे। करने का ये है कि बाद में तो हम इसको रिपेयर कर सकते हैं, पाइप रिप्लेस कर सकते हैं, सब कुछ बाद में हो सकती है। लेकिन खाना बनाते समय अगर ये हुआ तो तुरंत हम सेलो टेप को इसके ऊपर रैप करेंगे ताकि जो गैस के लीकेज हो, गैस के लीकेज रुक जाए। ये स्मेल ज़्यादा दूर तक नहीं जाती है, लेकिन इसके पास ही स्मेल आती है। आप अगर स्मेल करोगे चूल्हे के पास आके स्मेल होती है। तो इस तरह से अगर घर पे खतरा होगी देखा आपने, तो इस तरह से सेलो टेप को रैप कर दीजिए ताकि जो बहुत ही डेंजर वाली खतरा वो टल जाए, बाद में हम कुछ कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे सेलो टेप लगा ली, मैंने सामना किया, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं अपनी फ्रेंड्स के साथ, व्यूअर्स के साथ ये छोटी सी tips है लेकिन बहुत ही ज़रूरी tips है, मैं उन लोगों के आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि अगर कुछ भी ऐसा होता है तो हम इस तरह से तुरंत कर सकते हैं और बाद में रिप्लेस कर सकते हैं। और देखिए इस तरह से और एक भी लगा ली ताकि सिक्योरिटी के हिसाब से चल जाए और ये अच्छे से गैस ना लीक हो, बाद में हम कुछ भी पाइप लगा सकते हैं। I hope ये छोटा सा tips है, बहुत ही ज़रूरी tips है, आप लोग को पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो में ऐसे बने रहिए और प्यार देते रहिए। चलिए मिलते।